दोस्तों, बिहार में सरकारी योजनाओं में बंदर बांट और लूटपाट पूरे बिहार में मचा हुआ है। वहीं आवास योजना में बड़ी गड़बड़ी सामने आ रही है, जहां कई जगह की विभागीय स्तर पर जांच भी किया जा रहा है और दोषी पाए जाने वाले लोगों पर कार्रवाई भी की जा रही है। उसके बावजूद लेकिन इस वक्त एक ऐसी खबर सामने निकल कर आ रही है जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे। इसके एक आवाज़ एक आवास सहायक को ग्रामीणों ने जमकर पिटाई कर दिया है। अब आइए जानते हैं कि खबर थोड़ा विस्तार से कि मामला क्या है। दरअसल बिहार के ओरंगाबाद में ग्रामीणों ने आवास सहायक को पीटा और उनका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। ओरंगाबाद में आवास योजना में कमीशन मांगने और फोन पर गाली गलौज कर आरोप लगाते हुए वार्ड सदस्य एवं ग्रामीणों ने एक आवास सहायक को जमकर पिटाई कर दिया और उसका कपड़ा फाड़कर उसका वीडियो भी बना दिया और वीडियो बनाने के बाद उसको सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। घटना कुटुंबा प्रखंड के मटपा पंचायत अंतर्गत सराइबर गांव का है, जहां मारपीट में चोटिल आवास सहायक मनोज मिश्रा रफीगंज ब्लॉक के पीछे का रहने वाला है। कुछ माह पहले ही उक्त पंचायत में तैनात हुआ है। वहीं प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत जांच में सोमवार को दोपहर सराईबार गांव गया, जहां ग्रामीणों ने उसे घेर लिया और फिर क्या गाली गलौज करते हुए ग्रामीणों ने पिटाई करनी शुरू कर दिया। उक्त आवास सहायक आवास योजना में लाभुकों से रिश्वत वसूलने के लिए दो स्थानीय लोगों को खड़ा किया था, जिसका नाम राजा और मंटू बताया जा रहा है। जब भी लाभुक उससे आवास योजना के किस अकाउंट में डालने के लिए बात करते थे तो वह अपने दोस्तों, अपने दो एजेंटों के नाम लेकर उससे बात करने के लिए बोलता था। जबकि मारपीट मामले को लेकर जब आवास सहायक मनोज मिश्रा से बातचीत की गई तो उन्होंने मारपीट की घटना से पहले इनकार कर दिया। जब उनसे कहा गया कि मारपीट का वीडियो हमारे पास है तो कहा कि मिलकर सब कुछ बताएंगे। इसके कुछ ही देर बाद आवास सहायक शिकायत दर्ज कराने आवेदन लेकर थाना पहुंच गया। इस संबंध में कुटुंबा वीडियो चंद्र भूषण गुप्ता ने बताया कि आवास सहायक द्वारा प्राप्त आवेदन को आवश्यक कार्रवाई हेतु थाना को अग्रसित कर दिया गया है। इधर मामले की जांच कराई जाएगी और दोषी के विरुद्ध उचित कार्रवाई किया जाएगा। अब सवाल ये होता है कि क्या आवास सहायक की पिटाई क्यों की गई? क्या आवास सहायक आवास योजना में लोगों से रिश्वत मांगते हैं?